Hello friends, welcome back to my channel in cooking with Rekha Pahariya. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ perfect French fries की ये रेसिपी। इसे बनाना बहुत ही आसान होता है और इसे लगभग हफ्ते दस दिन के लिए स्टोर करके भी रखा जा सकता है। जब आपकी इच्छा हो आप इसे डीप फ्रीज से निकाल कर फ्राई कर सकते हैं, इसे एंजॉय कर सकते हैं। तो आइए अब बिना कोई देर किए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। रेसिपी स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो please subscribe my channel and press the bell icon. French fries बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिए हैं पांच बड़ी साइज़ के आलू और एक बर्तन में पानी लिया है। French fries बनाने के लिए हमें आलू लंबे लेना है, इससे कि हमारी french fries की जो शेप है वो बहुत ही अच्छा आएगा। सबसे पहले हमें आलूओं को अच्छे से धो के इस तरह से पील कर लेना है। ये देखिए मैंने सारे आलूओं को अच्छे से पील कर लिया है, इसके छिलके उतार लिया है। अब हमें इस तरह से बहुत ही तीखे नाइफ़ की हेल्प से लंबाई में कट करना है। बहुत ज़्यादा पतले हमें कट नहीं करना है, थोड़े से मोटे करना है, क्योंकि french fries जो है वो थोड़े से मोटे ही होते हैं। इस तरह से हमें लंबाई में कट करना है। आप जितने लंबे आलू लेंगे उतने अच्छी आपकी french fries का शेप आएगा। ये देखिए इस तरह से हमें लंबाई और मोटाई में कट करने हैं। ये देखिए कुछ इस तरह से कटिंग करनी है हमें, इतनी मोटाई रखनी है हमें, ना ही बहुत ज़्यादा पतला ना ही बहुत ज़्यादा मोटा। और इसकी जो साइड से आलू के आप इसे भी फेंके नहीं, इसे भी आप french fries में यूज़ करें, ये भी बहुत अच्छे लगते हैं साइड्स की कटिंग। ये देखिए इतनी मोटाई हमें काटनी है french fries की। ये देखिए ये बिल्कुल perfect साइज़ है french fries की। हमें इसी तरह से सारे आलूओं को लंबाई में कट कर लेना है और इतनी मोटाई रखनी है हमें। अब हम इन सब आलू को इस तरह से काटते जाएंगे और इस तरह से पानी में डालते जाएंगे। ये नॉर्मल पानी है। ये देखिए मैंने सारे आलूओं की कटिंग निकाल ली है, कितनी अच्छी कटिंग करी है हमने। अब आपको भी इसी तरह से सारे आलूओं की कटिंग कर लेनी है और इस तरह से पानी में डालकर इसे अच्छे से एक से दो बार धो लेना है पानी में। पानी में धोने के बाद हमें इस तरह का एक स्टेनर लेना है और स्टेनर के ऊपर आपको इसे डाल देना है आलूओं को, ताकि इसका जितना भी एक्सेस वाटर होगा वो निकल जाएगा। अगर आप इस प्रोसेस को स्किप करना चाहें तो भी कर सकते हैं। इसकी जगह आप एक किचन टॉवेल लें, बड़ा मोटा वाला, और उसके ऊपर इस तरह से आलू को रखें और इसे अच्छे से साफ कर लें, थोड़ा रगड़ रगड़ कर। इसके अंदर पानी नहीं रहना चाहिए, हल्का सा पानी होगा, थोड़ा सा मॉइस्चर होगा तो चलेगा, लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं।
ये देखिए, मैंने सारे आलूओं को अच्छे से पोंछ लिया है, ये ड्राई हो चुके हैं। और इस दौरान मैंने एक कढ़ाई में ऑयल गर्म होने के लिए भी रख दिया था। जब हम आलूओं को अच्छे से साफ़ कर रहे थे, हमारा ऑयल बहुत अच्छे से गर्म होना चाहिए। ये देखिए, हमारा ऑयल बहुत अच्छे से गर्म हो गया है। अब मैं यहाँ पर दो पार्ट में आलूओं को फ्राई करूँगी, क्योंकि सारे आलू ज़्यादा हो जाएंगे एक बार में। और हमें सिर्फ इसे पाँच मिनट फ्राई करना है हाई फ्लेम पर। हमें इसे कंटिन्यू हिलाते रहना है। ये बहुत जल्दी सॉफ्ट होने लगेंगे। हमें इसे हल्का सा सॉफ्ट करना है। ये देखिए, पाँच मिनट हो चुके हैं। अब हम इसे ऑयल से निकाल लेंगे। मैंने यहाँ पर एक प्लेट ली है। प्लेट के ऊपर इस तरह से पेपर रख दिया है वाइट। इसके ऊपर हम हमारी french fries को निकाल कर रख देंगे, जिससे कि जितना भी एक्सेस ऑयल होगा, एक्स्ट्रा ऑयल होगा, वो सब निकल जाएगा, इस पर ही रह जाएगा। अब हम सेकंड बैच के french fries को भी ऑयल के अंदर डाल देंगे। अब मैं आपको एक french fries तोड़कर बताती हूँ। ये देखिए, ये कितनी इजीली टूट गया है। ये हल्के से सॉफ्ट हो चुके हैं। बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करना है, सिर्फ हल्के से चार से पाँच मिनट ही हमें इसे हाई फ्लेम पर फ्राई करना है। देखिए, ये थोड़ा सा प्रेशर करने पर ये दब रहा है अच्छे से। ये देखिए, मैंने सारी french fries को ऑयल में फ्राई कर लिया था। अब इसे थोड़ी देर फैन के नीचे ठंडा होने के लिए रख दिया था। और ठंडा होने के बाद हमें इस तरह की एक पॉलीथीन लेनी है, बिल्कुल प्लेन, और इसके अंदर सारी french fries को डाल देना है। अगर आपके पास जिप वाला बैग हो तो आप उसके अंदर भी ये सारी french fries रख सकते हैं। लेकिन हाँ, याद रखें कि आपको सारी french fries अच्छे से ठंडे होने देना है, उसके बाद ही आपको इस तरह से इन्हें पॉलीथीन में भरना है। हम इसे पॉलीथीन में इसलिए भर रहे हैं क्योंकि हम इसे लगभग दो घंटे तक डीप फ्रीज में रखेंगे। ये देखिए, दो घंटे हो चुके हैं, मैंने इसे डीप फ्रीज से निकाल लिया है और मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई में ऑयल गर्म होने के लिए भी रख दिया है। हमें ऑयल बहुत अच्छे से गर्म करना है। आप एक बार इन्हें फ्राई करने के बाद डीप फ्रीज में हफ्ते दस दिन के लिए स्टोर करके रख सकते हैं। जब भी आपकी इच्छा हो आप इन्हें फ्राई करके खा सकते हैं, कभी भी इंजॉय कर सकते हैं इसे। सिर्फ आप इसे एक बार फ्राई करके डीप फ्रीज में स्टोर करके रख लें। अभी भी हमें इसे हाई फ्लेम पर ही लगभग पाँच से सात मिनट तक, या फिर यूँ कह सकते हैं कि जब तक इसका कलर चेंज नहीं हो जाता, जब तक ये गोल्डन कलर के नहीं हो जाते, तब तक हमें इन आलूओं को फ्राई करना है। ये देखिए, आप देख सकते हैं इनका कलर जो है चेंज होने लगा है। ये गोल्डन कलर के हो चुके हैं।
अब हम बहुत जल्दी इसे बाहर निकाल लेंगे। हमें इसे बहुत ज़्यादा डार्क ब्राउन नहीं करना है, वरना ये जल जाएंगे, अच्छे नहीं लगेंगे। ये बाहर से कुरकुरे होते हैं और अंदर से सॉफ्ट होते हैं, बिल्कुल गराड़ू जैसे। ये देखिए, ये बिल्कुल perfect कलर है हमारी french fries का। हमें इसे ओवर कुक बिल्कुल नहीं करना है। मैंने यहाँ गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है और इसे बाहर निकाल लिया। आप देख सकते हैं इसका कलर कितना अच्छा आया है। अब ये खाने के लिए बिल्कुल रेडी है। अब हमें इसमें कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ इसके अंदर हम थोड़ा सा काला नमक स्प्रिंकल कर देंगे। इससे इसका टेस्ट दोगुना हो जाएगा, बहुत ही अच्छा लगता है। आप चाहें तो इसमें अदर मसाले भी डाल सकते हैं, बहुत ही हल्के, लेकिन हम कुछ भी नहीं डालेंगे इसमें, सिर्फ काला नमक डालेंगे इसमें। इससे ही इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। प्लीज़ आप मेरी इस french fries की रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मेरे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। बहुत जल्द मिलती हूँ आपसे अगली रेसिपी के साथ। Thank you.